यह वीडियो है मुंबई मेंटो रिलेटेड डॉक्यमेंट वरिफिकेशन मेल जो की स्टार्ट हो चुके है फॉर दे पोस्ट ऑफ टेकनिशियन तो जितने भी टेकनिशन के पोस्ट है तो उनके लिए मेल साना स्टार्ट हो गया है प्रोसेस इनिशेट हुई है तो अभी तक पोस्ट और डाकनिशन सिविलढ इस पोस्ट का डॉक्emen वरिफिकेशन मेल स्ट्रिछ को आछे यूजेट ही है तो जैसे का पता हुगा कि रिस आपको पता हो फुकुर अदी जो dal जो जुनियर इंजिनियर श्救ट सो जो जूनियर इंजिनियर ऑगरे बगब इसमेर और स्था पोस्ट वालों को मेल साना स्टार्ट हो चुकé है तो आप अगर एक्सेट करते हो कि एक्सेट करते हो कि आपको मेल आना चाहिए तो आप अपने मेल बॉक्स चेक करो ठीक के और जो की डॉक्मेंट उनोंने मांगे है वो डॉक्मेंट sim जो जुनियर इंजिनियर और बाकी सब भी पोस्ट के लिए वो डॉक्मेंट वरिफिकेशन की लिस्ट है तो वह भी सेम है टिक्निशन पोस्ट के लिए तो मैं एक बार आपको बता देता हूं कि क्या क्या डॉक्मेंट साथ में लेके जाना है तो फर्स नंबर है अटैज्ट प्रिस्क्राइब एप्लिकेशन फॉर्म डॉली फिल्ड तो यह जो एप्लिकेशन फॉर्म मांगा है अगर आपके पास एप्लिकेशन फॉर्म नहीं भी है तो कोई कहां पे भी जाने की जरुवत नहीं है किसी को भी पूछने की जरुवत नहीं है सीधा वेबसाइट पे ज printout निकाल सकते हो ठीक है तो कहीं जाने की जरूरत नहीं है और credentials टुर पासवर्ट की बात है तो आपके मेल पर आया होगा credentials & password तो आप वहां से वह password credentials लेकर आप login करके वह application form दुबारा printout निकाल सकते हो ठीक है next education qualification certificates जो कि आपके 10th 10th education qualification certificates माँगा है certificates and mark sheet डोनों चाहिए नेक्स्ट एक्सपिरेंस सेटिफिकेट अगर आपको कोई एक्सपिरेंस होगा तो एक्सपिरेंस सेटिफिकेट मांगा है अगर एक्सपिरेंस कहीं का आपके पास नहीं है तो इसकी ज़रूरत नहीं है एजप्रूफ डॉक्यूमेट सेटिफिकेट सेटिफिकेट के पर Aegeproof रहता तो वह मांगा लेवस लिविंग चैटिफिकेट भी लेकिजा सकते हो आप उसके बाद 5th point है का सटिफिकेट का स्वेलडिटी सटिफिकेट अग 근र कटेगरी में बिलॉंग करते हो तो अपको का स्टिफिकेट चहिए हो तो भी चलेगा वह सिक्स मंत की वैलिटी मतलब वह टाइम देते हैं कास्ट वैलेडिटी सर्टिफिकेट निकालने के लिए तो आप उस टाइम जब सेलेक्शन हो जाएगा तब आप निकालके उनको सब्मिट कर सकते हो ए यह से 70 पॉइंट डॉमिसाल सर्टिफिकेट चाहिए होगा और एट्य म Всем वे नोन क्रिम्यल्रीब Deal जिनर направ सेवफिकेट सर्टिफिकेट न सवह एप्ला कुंझालर के अपला हुका है कोजरुब न सब्सक्रक्राइब सेपल्स जिसाचे अगर आप गवर्मेंट और PSU एंपलय होंगे तो ही यह नो अब्जेक्शन सर्टिफिकेट चाहिए होगा अगर आप कोई गवर्मेंट और PSU में जौब नहीं करते हो तो नहीं चाहिए नेक्स्ट लास्ट पोईंट MSCAT Computer Professional Certificate तो यह MSCAT Certificate जो है वो अगर आपके पास नहीं भी होगा तो अभी चलेगा आप जा सकते हो इसे ही और यह बाद में समिट किया तो भी चलेगा वो टाइम देते हैं समिट करने के लिए MSCAT Certificate और Cast Validate Certificate यह दोनों Certificate नहीं भी है अ 15 जानवरी को है उनका Documentary Verification Technician Seville 2nd Post के लिए तो आप टाइम पर भोजेगा आड्रेस सेम है ठीक है तो यही थी जानकरी जैसी और पोस्ट के बारे में अपडेट्स मिलती जाएंगी वैसी मैं आपको अपडेट्स देता रहूंगा थैंक्यू सूमच फॉच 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 व